असलाम अलेकुम, a very happy lovely morning, dear students, how are you all, जनाब, कैसे आप सब खेरेच से हैं, ठीक ठाक, I hope you all are fine, say alhamdulillah, we all are fine by the grace of Allah, very nice, okay जनाब, कल हमने comprehension exercise की थी और I hope आपने अपनी copies में note down कर लिया होगा, तमाम question answers, isn't it, yes, you all are very nice, students, isn't it, जी, आज हम क्या करेंगे, the next exercise is, retail story, now, okay, now take out your copies, and you have to note down in your copies, or you have to note down this into your books, okay, चले, हमाई पास जो sentences मौझूद हैं, उसमें हमाई पस क्या लिखा हुआ है, retail story, write, rewrite these sentences according to the sequence of the story, अब हमने क्या करना है, जो sentences यहाँ पर हमारे पास मौझूद है, इन sentences को sequence में लिखना है, ठीक है, स्टोरी में जो sequence इनका दिया हुआ है, उनके हिसाब से लिखना है, ठीक है, अच्छा, sentence हमारे पास कौन से हैं, हम पहले वो sentences read करते हैं, नमबर वन, fox was sitting in front of his den, जानी के fox जो हैं अपनी den के पास पैठे वे थे, A walnut fell on Henny Penny's head, Henny Penny के head पर एक walnut आकर गिरा था, The third sentence is, where are you king, king अब कहा है, ठीक है, And the fourth one is, she got up and headed down the road singing, अच्छा, वो उठ गई थी और फिर वो चुप चाप गाना गाने लगी थी, ठीक है, road पर वो जा रही थी, तो वो काना गातों जा रही थी, तो अच्छा, according to chapter हमें इन sentences को sequence में लिखना है, ठीक है, तो अब हमारे पास sequence क्या होगी, कि भई सबसे पहले तो क्या हुआ था, कि Henny Penny जो है, वहाँ पर मौजूद थी है, ground में, तो अच्छानक से उनके सर पर walnut आके गिल जाता है, है न, तो first sentence हमारे पास क्या आ जाएगा, अब walnut fell on Henny's Penny's head, first sentence हमारे पास ये आ जाएगा, फिर उसके बाद क्या हुआ था, कि भई वो उठ गई थी, और फिर road पर गाना गाते वे जा रही थी, तो फिर हमारे पास क्या होगा, second sentence, the fourth one is the second one, yes, she got up and headed down the road singing, वो उठ गई थी, और road पर गाना गाते वे बहुत अराम से जा रही थी, है न, अच्छा, उसके बाद हमारे पास third sentence क्या होगा, कि fox जो है, वो कहां पर बैठे वे थे, den के पास, क्योंकि जब वो रच्से में जा रहे थे, तो fox ने फिर उन्हें देखा था, है न, पैनी जा रही थी, तो fox ने उन्हें फिर देखा था, कहां से देखा था, क्योंकि वो अपने den के पास बैठे वे थे, ठीके, तो हमारे पास third sentence आ जाएगा, fox was sitting in front of his den, और फिर क्या था, फिर fox ने उन्हें जासा दिया था, उन्हें जूट बोला था, और अपने घर में ले कर गया था, तो घर में जाकर है नहीं पैनी, इन्हें क्या का था, ओ, where are you king, यानि कि किंग को उन्होंने कॉल किया था, तो यह हमारी जो है, यह sequence यहाँ पर मौझूद है, according to the chapter, अब आप यह sentences sequence के तौर पर, अपनी books में लिख लेंगे, ठीक है, very nice, now we have another activity, circle दा correct answer, अब हमने क्या करना है, जो हमारे पास यहाँ पर, answers मौझूद है, इसमें जो circle करना है, जो के correct है, जो के सही है, उसमें circle करना है, number one, the fox was very dash, cunning, sweet, helpful, ना fox sweet होता है, ना fox helpful होता है, बलके वो बहुत चलाक और मकार होता है, it means cunning, very good, the henny penny was very dash, wise, silly, angry, क्या henny penny बहुत ज्यादा हुश्यार थी, wise means हुश्यार नहीं, angry, गुस्से में दी, नहीं, silly, बेवकूफ थी, जी हाँ, वो बहुत बेवकूफ थी, so there is silly, very nice, now the fox belongs to the dash, fox जो है, वो कहां से बिलॉँग करते हैं, bird, dash family, कौन से family से बिलॉँग करते हैं, bird, क्या bird family है वो, नहीं, cat's की family है, यह dog की family है, they are from the dog family, ठीक है, so they are from the dog family, the answer is dog, very good, अब आपने क्या करना, in blanks में जो answers हैं, वो आप बुक में fill up कर लीजिए, और teacher को अपना वर, जरूर शो करवाईएगा, और उनको check करवाईएगा, जब आपको call करेंगी, प्यारे बच्चों, नहीं बहुत ज़्यादा ख्याल रख्येगा, have a nice day, Allah अफ़ेज,